दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि pregnancy के दौरान जिन बहनों ने, जिन फीमेल्स ने कोरोना का वैक्सीन लिया था, उसके ऊपर इस वैक्सीन का क्या असर पड़ा या उसके बच्चे के ऊपर इस वैक्सीन का क्या असर पड़ा। हालांकि शुरुआत से ही एक भ्रम की स्थिति बनी हुई थी। शुरुआती दिनों में एक इस तरह की गाइडलाइन थी कि नहीं, दूध पिलाने वाली माताओं को या प्रेग्नेंट लेडीज़ को वैक्सीन नहीं लेना है, बट वो बाद में रूल बदल गया और फिर ये अलाउ कर दिया गया कि प्रेग्नेंट वुमेन और दूध पिलाने वाली माताएं भी वैक्सीन ले सकती हैं। मगर उसके बावजूद भी बहुत सारी प्रेग्नेंट लेडीज़ ने ये वैक्सीन नहीं लिया, क्योंकि उनके अंदर एक डर था, एक भ्रम की स्थिति बनी हुई थी कि कहीं वैक्सीन लेने से उनके आने वाले बच्चे को कोई नुकसान तो नहीं होगा। और जिन बहनों ने, जिन लेडीज़ ने pregnancy की हालत में वैक्सीन ले ली, उनके अंदर भी एक ये डर बन गया था और बना हुआ है कि उनके अंदर तो चलिए ठीक है, वैक्सीन से शायद बीमारी आने से रुक गई, लेकिन आने वाला जो मेहमान है उसके ऊपर क्या असर होने वाले हैं, क्या उसको कुछ बड़े नुकसान तो नहीं होने वाले हैं और इस वैक्सीन का उसके ऊपर क्या असर पड़ने वाला है। तो अभी American Journal of Obstetrics and Gynecology maternal fetal medicine में एक स्टडी छपी है। कुछ डॉक्टर्स ने स्टडी की उन प्रेग्नेंट लेडीज़ के ऊपर जिनको कोरोना वैक्सीन के दोनों डोज दे दिए गए थे, और ये पाया उन लोगों ने कि माता के अंदर जो एंटीबॉडीज़ बने थे उसका असर बच्चे के ऊपर देखा गया है, जो फीटस है उसके ऊपर इस वैक्सीन का असर देखा गया है। तो उन्होंने कहा कि जैसे माता के अंदर एंटीबॉडीज़ बने हैं, कहीं उससे ज़्यादा बच्चे के अंदर जो उसका नाल होती है उसके थ्रू, अम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू ये एंटीबॉडीज़ पास हो गए हैं बच्चे के अंदर भी। तो अब सोचने वाली बात यह है, अब बात इस पे भी जिक्र हम करेंगे कि क्या ये बच्चे के लिए फ़ायदेमंद बात है या इससे कुछ बच्चे को नुकसान भी होने वाला है। तो दोस्तों, क्योंकि माता तो सेफ हो गई, उसने वैक्सीन लगाया था, Covid Vaccine लिया, उसको इन्फेक्शन नहीं हुआ या किसी को हुआ भी तो माइल्ड हुआ, लेकिन बच्चे में जब ये एंटीबॉडीज़ ट्रांसफ़र हो गए तो इस बात का मतलब ये होता है कि ये बच्चा जो है अपनी माता से ही कोरोना वायरस से लड़ने की क्षमता लेके पैदा होगा और ये इम्यून है कोरोना वायरस के अगेंस्ट, तो उसको अभी पैदा होते ही कोई वैक्सीन लगाने की ज़रूरत नहीं है कोरोना वायरस की। और डॉक्टर्स ने ये उम्मीद भी जताई है कि शायद ये जो एंटीबॉडीज़ हैं बच्चों में काफ़ी लंबे समय तक रुके, क्योंकि अभी इस पर स्टडीज़ चल रही हैं कि एंटीबॉडीज़ कितने दिन तक ठहरते हैं बॉडी के अंदर। इस स्टडी से पहले इन डॉक्टर्स को ये उम्मीद भी नहीं थी कि ऐसा कुछ होने वाला है कि बच्चों के ऊपर भी इस वैक्सीन का, जो माता को वैक्सीन लगाई है वो बच्चों के ऊपर भी उसका असर होगा जाके, और ये एंटीबॉडीज़ जो माता के अंदर बने हैं वो बच्चे में चले जाएंगे। तो एक खुशखबरी वाली बात है, एक अच्छी खबर है डॉक्टर्स की तरफ से। और उनका ये मानना है कि अब वो दावे के साथ कह सकते हैं कि जितने भी प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उन सबको बिना डर के कोविड की वैक्सीन लेनी चाहिए। वो ख़ुद तो सेफ़ रहेंगे रहेंगे ही, उनका आने वाला बच्चा भी इससे सेफ़ होगा और जब वो पैदा होगा तो कोरोना के अगेंस्ट उसके अंदर इम्यूनिटी होगी, वो उससे लड़ने की क्षमता लेके पैदा होगा। तो दोस्तों, एक बहुत अच्छी खबर है कि अब छोटे बच्चों में अगर माँ ने वैक्सीन ले लिया है तो इम्यूनिटी लेके पैदा होगा। दूसरी तरफ फाइज़र ने एक स्टडी किया है कि 5 से 11 साल के बच्चों में भी आप ये Covid vaccine दे सकते हैं। उन्होंने अभी इस कुछ अप्रूवल्स के लिए ऑर्गेनाइजेशन को भेजा है, डब्ल्यू एच ओ को भी भेजा है, या जो अप्रूविंग अथॉरिटीज़ हैं उनको भेजा है कि ये वैक्सीन अब हम 5 से 11 साल के बच्चों में भी लगा सकते हैं। हालांकि हिंदुस्तान में तो 18 साल से कम के लोगों को नहीं लगा है, लेकिन बाहरी मुल्कों में वो 5 से 11 साल के बच्चों में भी उन्होंने इस तरह की स्टडी कर ली है कि ये वैक्सीन लगाना सेफ़ है और उसी तरह के एंटीबॉडीज़ डेवलप हो रहे हैं जो बड़ों में डेवलप हो रहे हैं। तो एक ग्रुप बच जाता है 5 साल से कम के लोगों का, तो फाइज़र ने उस पर भी स्टडी करना शुरू कर दिया है और वो देख रहे हैं कि जो छोटे बच्चे हैं, जो पैदा हुए हैं बच्चे, इसमें कितने समय तक एंटीबॉडीज़ रुकते हैं, या अगर छोटे बच्चों में जब वो ट्रायल करेंगे तो उनमें कितनी देर तक एंटीबॉडीज़ रुकते हैं, और दोनों को वो कंपेयर करेंगे। तो एक अच्छी खबर है कोरोना से लड़ने के लिए। तो दोस्तों, इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो इसको शेयर करें, सो that आप अपने परिवार में या अपने पड़ोसियों में अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो उसको मोटिवेशन मिले कि वो वैक्सीन ले, कोरोना वैक्सीन Pregnancy की हालत में ले, उसको लेने से ना डरें, उसको लेने से इनको सेफ्टी मिलेगी और एक कवच मिलेगा उनको भी और आने वाले बच्चे को भी इस बीमारी से लड़ने के लिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कर लेना, comment करें और शेयर ज़रूर करना इस वीडियो को, और चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।